Hello friends, welcome back to our channel. तो देखिए आज मैं कौन सा काम करने जा रही हूँ और कौन कौन सा काम की हूँ मैं अभी आप लोग से शेयर करूँगी। तो देखिए मैं आज बालकनी से काफ़ी पौधा को निकाली हूँ क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे सारे प्लांट में पतझड़ आ गया है, सारा पत्तियाँ गिरा रहा है अपना धूप की कमी से। समर हो या विंटर हो, पौधे को धूप का बहुत ज़रूरत होता है। अगर धूप नहीं मिलता है तो पौधा पत्तियाँ गिराने लगता है। और ये देखिए मेरा पाँच छः कटिंग तो बिल्कुल ख़राब हो गया, जो पहले वीडियो डाली थी फ्लावर खिला हुआ, लेकिन एक बचा हुआ है। और देखिए इससे भी ज़्यादा इसमें ग्रोथ अपराजिता और फोर ओ क्लॉक का हो गया है। और ये देखिए प्लम्बागो कितना ख़राब हो गया है। देखिए दो प्लांट मैं बनाई थी, इसका दोनों लग गया था ट्रांसप्लांट के दौरान, लेकिन सब ख़राब हो रहा है। तो अभी आज मैं निकाली हूँ बहुत पॉट को, तो और तो दूसरे साइड में रखी हूँ, लेकिन कुछ पॉट को इधर रख रखी हूँ क्योंकि इसमें फर्टिलाइज़र डालना है। देखिए सारा रोज़ मेरा ग्रोथ तो काफ़ी अच्छा है अभी भी, लेकिन सारा पत्तियाँ गिरा दिया है अपना। तो चलिए आज मैं इसको फर्टिलाइज़र डाल के दिखाती हूँ कि कौन कौन सा फर्टिलाइज़र मैं डालती हूँ। और उसके पहले देखिए मैं सारा पत्तियों को हटा देती हूँ क्योंकि अब रेनी सीजन शुरू होने वाला है। तो पत्तियाँ पत्तियाँ अगर पौधा में रहेगा तो फंगस का अटैक हो सकता है। तो इससे पहले मैं सारा पत्तियाँ हटा दे रही हूँ और तब मैं क्या करती हूँ और इसमें क्या डालती हूँ, तो चलिए मैं अब आप लोग से दिखाती हूँ। देखिए कितना पत्तियाँ निकाल दी और मोगरा भी मेरा कई ख़राब हो गया है, चार पांच प्लांट ख़राब हो गया है मोगरा का और रोज़ बचा हुआ है। तो चलिए मैं इसको फर्टिलाइज़र डाल के आप लोग से दिखाती हूँ। तो पहले मैं इसका करूँगी कोड़ाई। देखिए लगभग एक से डेढ़ इंच नीचे तक इसका कोड़ाई करूँगी ताकि इसका रूट जो इधर उधर निकला हुआ हो सब अच्छा से सेट हो जाए और इसके बाद मैं फर्टिलाइज़र डालूँगी। और देखिए मिट्टी बिल्कुल सूखा हुआ है, तो आप कभी गीला मिट्टी में कोई फर्टिलाइज़र मत डालिए, नहीं तो आपके पौधे में फंगस लग सकते हैं। और रोज़ प्लांट मेरा काफ़ी अच्छा ग्रोथ में है, अभी भी बहुत फ्लावरिंग करता है, लेकिन पत्तियाँ ना होने से बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। तो आज मैं इसमें फर्टिलाइज़र डाल के और देखूँगी कि कितना जल्दी इसका ग्रोथ होता है। और जो फर्टिलाइज़र मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही अच्छा है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत अच्छा वीडियो है, पूरा देखिएगा। और रोज़ प्लांट का केयर अगर आप लोग भी ऐसे करेंगे तो पूरा फूलों से भरा रहेगा पूरे साल। और देखिए मोगरा का क्या हालत हुआ है, ये सब छोटा छोटा कटिंग है, बड़ा प्लांट तो मेरा टेरिस पे है जो कि कई प्लांट ख़राब हो गया है। तो सबका केयर मैं धीरे धीरे करना शुरू की हूँ और अभी ज़्यादा बारिश नहीं हो रहा है तो ये सब काम कर ले रही हूँ, क्योंकि बारिश के बाद ज़्यादा फर्टिलाइज़र लिक्विड ये सब मैं नहीं डालती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि कौन सा फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ। और ये देखिए एक चांदनी बिल्कुल सूख गया था तो उसमें भी ग्रोथ शुरू हो गया है। और कई प्लांट मेरा ख़राब हो गया है। तो देखिए ये काउडंग है जो कि काफ़ी पुराना है। मैं बहुत पहले मंगाई थी तो इसका वीडियो भी डाली थी लिक्विड फर्टिलाइज़र के साथ। तो वही अभी चल रहा है मेरा। आ, सबसे बेस्ट फर्टिलाइज़र होता है काउडंग तो आप लोग ज़रूर यूज़ कीजिए गार्डन में अपना। उसके बाद वर्मी कंपोस्ट। तो देखिए मैं कोड़ाई करके और सारा मिट्टी को हटा के और दो दो मुट्ठी डालूँगी हर पॉट में, क्योंकि लगभग बीस इंच से भी बड़ा पॉट है मेरा। तो दो दो मुट्ठी डालूँगी तो काफ़ी अच्छा रहेगा और जल्दी जल्दी नहीं डालती हूँ मैं फर्टिलाइज़र। अगर आपके पास नीम के खली है तो मिला लीजिए, मेरे पास अभी नहीं है तो मैं नहीं मिला रही हूँ। और वो भी नहीं है तो आप मीठा सोडा भी मिला सकते हैं। ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं, गोल की काली मिर्च। और अगर कुछ भी नहीं है तो आप नीम ऑयल भी थोड़ा सा स्प्रे कर सकते हैं अपने पौधे पर। देखिए मैं सब में डाल दी और इसके बाद मैं क्या डालती हूँ, देखिए बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट होगा। मैं आप लोग को इसका अपडेट भी दिखाऊँगी। कुछ दिन पहले मैं बनाई थी और एक शॉर्ट्स भी डाली थी इसका। तो अभी मैं आप लोग से दिखा रही हूँ, देखिए कौन सा फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ। ये बनाना पिल्स फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स, जो कि मेरे चैनल पर इसका वीडियो है और आप लोग पसंद भी किए थे, इसका शॉर्ट्स डाली थी। और इसमें है कॉफ़ी और फ्रेश चाय पत्ती, सब मिक्स करके मैं लगभग डेढ़ दो महीना पहले बनाई थी और ये काफ़ी अच्छा बन के रेडी हो गया है। तो अभी जो जो प्लांट में मेरा फ्लावरिंग नहीं हो रहा है सब में मैं धीरे धीरे डालूँगी और किस किस प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है मैं सब आप लोग से दिखाऊँगी। और ये देखिए विनेगर है जो कि काफ़ी पुराना है तो एंटी फंगल बन गया है बिल्कुल, ये लगभग तीन चार साल पुराना है। तो थोड़ा सा मैं इसको भी डालूँगी और इससे आप लोग गुलाब पर स्प्रे भी कर सकते हैं। और इधर देखिए एक और फर्टिलाइज़र बनाई हूँ, जितना भी कागज़ी नींबू होता है उसको काट के और छुहारा के बीज डाल के मैं बनाई हूँ। इसका वीडियो मैं बाद में शेयर करूँगी। छुहारे के अचार बनाई थी तो मैं रख दी इसको। अगर आपको छुहारा के अचार देखना है तो आप लोग मेरा चैनल पर जाके देख सकते हैं कि मैं कैसे बनाती हूँ। और फिर बनाई थी तो वही फर्टिलाइज़र बना के रख दी मैं, दो तीन महीने के बाद उसको यूज करूँगी। और देखिए ये लिक्विड डाल दी मैं और इसी में थोड़ा सा विनेगर डाल दी। इससे क्या होगा कि नीम के खली नहीं है तो ये फंगस नहीं लगने देगा। और बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र बन के रेडी हुआ है। और आप लोग भी ऐसे डालिए और देखिए रिजल्ट कितना अच्छा होता है।
हर केमिकल से अच्छा है ये घर का चीज़। आप कभी गोल की पाउडर, कभी मीठा सोडा, ये सब डालते रहिए रेनी सीज़न में तो काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। और ये देखिए पर्सलेन का कटिंग दस पंद्रह दिन पहले लगाई थी, इसमें इतना ज़्यादा ग्रोथ हो गया है लेकिन फ्लावरिंग नहीं हो रहा है, तो इसमें भी डालूँगी। पर्सलेन के लिए तो बनाना पिल्स इतना बढ़िया फर्टिलाइज़र है कि तुरंत इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाएगा। तो देखिए इसमें मैं और डाल रही हूँ, क्योंकि गुलाब के लिए मैं थोड़ा सा ली थी और अब मोगरा और जो भी चांदनी का कटिंग है सब पलम बागो सब में डालूँगी। और ये सब दिखाने के बाद मैं और भी प्लांट में डालने वाली हूँ, क्योंकि अब बारिश शुरू होने वाला है, उससे पहले डाल लूँगी तो अच्छा से सेट कर जाएगा चौबीस घंटा में। और आप लोग को इसका अपडेट भी मैं दिखाऊँगी कि कितना अच्छा इसका रिज़ल्ट मिलता है। तो आप लोग भी यही डालिए। मैं ज़्यादा काउडंग की यूज करती हूँ क्योंकि बहुत सस्ता भी पड़ता है और बहुत अच्छा होता है, पुराना भी होता है। और ये विनेगर से कभी-कभी स्प्रे कर देती हूँ। केमिकल्स मैं बहुत कम यूज करती हूँ। Thank you.